वाट्सव गाइज आज की वीडियो देखे आप भी बोलेगों कि यह क्या हो रहा है पाकिस्तान में मतलब टाइटल देखो पहले तो अर्भी और इंडिया नकली मुस्लिम है और पाकिस्तानी असलि मुस्लिम है यह देश ना अपने इसाब के लौ बनाता है अपने हिसाब के क कानून चलाता है डेमोक्रेसी का मजाक उडाता है अभी तो यह थे कि हमें अपने हिंदुस्तानी अब बात कर लेते हैं इस जमूरी मुल्क पाकिस्तान की हाँ ठीक बिलावल बुटो जरदारी ने ये बात बोली कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भारत के प्रदानमंत्री वो गुजरात के कसाई की तरह तो जाने जाते थे अब वो कश्मीर के कसाई के नाम से जाने जाए मैं समझाओं तो कैसे ही समझाओं ये बात सुनके कुछी दोस्तों ऑं इसलिए खुशी हुई क्यो से यह पता चलता है कि पाकिस्तान पमें आज भी कुत्तों को भोंकने की पूरी अजादी की ब्लावल भॉंक МУ Gργा नहीं और आप कि जानकर बहुत ताज्य को ऑवा कि पूरी दुनिया के लोग पाकिस्तान में लीने आ ये चबतकार हुआ कैसे है ये बताए है हमारे चाचा आपने को शयाद ये चीज़ का पता नहीं कि 206 कंट्री के लोग पाकिस्तान आ रहे हैं अनकरीब डिग्रियां लेने के लिए ने वो डिग्री किसे वाले से लेने आ रहे हैं क्रेप्शन की पाकिस्तान क्रेप्शन में टाउप कर चुक है और हकीकत है कि हमारे हाथ दो हैं लेकिन कटोरे हम लोग ने तीन तीन पकड़ लिए बारत मुलक जो है वो चांद पर पहुंच गया और हम लोग क्रेप्शन की टाउप यूनिवरस्टी बनाने जा रहे हैं जिन्ना को पता था कि तुम कभी चांद पे तो जाओगे नहीं इसलिए उसने पहले ही तुम्हारे फ्लेक के अंदर चंद्रमा लागा दिया और पाकिस्तानी कुछ है वो अपनी नमाईश करते हैं आई टीटी फील्ड में कुछ करें हम टेक्नालोजी के वह इंडिया इतना चीज़ की प्राइज है ना 13 लाग तो इधर हो यह तरहनवे लाग है इसे ही है मतलब कुछ भी आल्टो की अगर बात करें अभी वहां पर आल्टो लांच हुई है जिसकी कीमत चैसे साथ आठ लाग रुपया नहीं साड़े तीन लाग और इधर 32 लाग रुपया इनने हमसा एकुकि उतकी बात लाग ऑर जश्कानी वा ने डिसक्राइब हो यॉस्पन तो पाकिस्तानिकी अंगाना चाहिए नहीं जिक लिए हिए पहली गलत फहर्में के आपने दूर कर लेनी चाहिए कि हमारा जनम दिने हैं भी बड़े पाकिस्तान का आजादी का मौत सब्सक्राइब पाकिस्तानी आवाम यह समझ ले कि उनका बड़े बड़े मनाए करो केक काटा करो तुम लोग जंडे बंदे मत पेराए करो यह कितने कहा है यह हम देड़ें डेट सो रुबे का जहां मैं का टिक हो गया 200 रुबे म आंगते हैं को यहां ज़िदर भी कोई मानने मुझे देड़ेते लिए आज़ा जो लोग जहां से भी देख रहे हैं मुझे बताईए का उन्के वहां पे इतने फ्लैक की क्या कीमत है इवन इंडिया से जो लोग देख रहे हैं वो बता सकते हैं कि उन देखे आप भी 15 अगस ताते ही जंडों की विक्री शुरूब हो गई है एक दुपान यही एक दुपान आगे आफी दुपान है और अभी इनका प्राइज मैंने पूछा है 30 रुपे का है यहां पर यह 30 रुपे का है बच्छों के लिए और यह 20 रुपे का दो यह 50 वाल यह 20 रुपे का है यह आपने लेखा को जब दो संडों की बीच पर लडाई होती नो सब लोग दूर वड़ जाते और वन लड़ाय का आनद लेते और आज हम भी आज यहां अनद लेंगे आप मुसलमान है अपने दीन को प्रमोड करना चाहिए जिससे मतलब क्म्यूटी में फसाद भैले थीक है ना इसामने मस्जिद और इदर वह घंटियां बज रही हों हिंदुस्तान के बारे में बड़ी बात जल्दी बात कर लेते हैं जब यह बयान आपका सिरफ पाकिस्तान निपूरी दुनिया देखेगी पाकिस्तान के इमेज ऐसे शो होगा कि यहां पर सिरफ एक्स्ट्रीमिस लोग रहते हैं सर आप आप हर एक को वेलकम करें खुदा की कसम कहा कहता हूं कि यहां पर एक जगह पर मंदिर हो दूसरी जगह पर मजद हो हां की कम्यूटी को भी देखना है कि जिन लोगों ने अगर वहां पर इबादत के लिए आना है ठीक है ना अब रस्ते में वो कहेंगे यार यह लोग यह बाबरी मजद पर डिसकस करो ना फिर भाईया तो गुजराद में जो मस्जित हैं जो लोगों को वह भी डिसकस करो न अगर आपने आजएं आप इस वक्त पाक सर्जमीन पर खड़े हैं आप इस आप इसके भी तो देखे ना हमने के लिए क्रिस्चन के साथ हम कैसे चर्च तोड़ा आज तक एक बात बताओं आपको जो वाक्या हुआ युनाबाद के अंदर मैं साधी रहता हूं युनाबाद मुझे लावह वी मजटर की वजासे वी सर्फ टेखें कीडे बहूत है हमारी तरफ में आप के लावह की बात कर रहें हैं उसके लावा की बात कर रहो मैं अब चले मुझे एक स्वाल अब इसको बैस को खतम करते मेरे स्वाल के जब पाकिस्तान अजाद हुआ था तब हिंद खाली हिंदू की बता रहा हूं अधर माइनुटरिस के नहीं हिंदू 21 परसंट है अभी एक परसंट से कम रहे हैं किदर गए इधर ओ क्या ह हो गया बाई इस बात पर नहीं है यार मैं क्यूं मैंने मेरा क्या क्या रहा हूं मैं बगाओ यार आपके पास फैक्ट सेशन बहुत अच्छी ना वह आपके मुकंबल नहीं है आप देखें कौन सा माइग्रेट करके गिया है बलके मुसलमान थोड़े दिन पहले गई है एं बलकिस्तान जब अजाद हुआ था तो 21 परसंट थे हिंदू कहां गए ने जो है वो कौन सी 370 लगाई है जो उसने लगाई है मुझे पताओ लगाई उसने 35 तो लगाई लगाई उसने 35 तो हटा दिया ठीक है ना पीछे से डंडा किसका आया है सारी बात करो सारी बात करो साल लोगी करनी मैं भी बात कर रहा हूं जिकीन को जो है ना निकल के नहीं आया इसी महाशरे में रहा हूं मैं आपको बता रहा हूं हमें 370 बे बड़ा दुख हुआ और गिल्गित बल्दिस्तान में भी यून का रेजुलेशन के मुताबिक के 351 को नहीं हटाना था 35 को हट आगर हम जमीने तो सारी खरीद रहें तो इंडिया ना कर लिए तो हम वाविला बचा रहें वलतिस्तान आपका इससा नहीं है तो वह मानता नहीं है वह कब्जा कि यह सारी दुरिया समझती है कि उसको आज तक मुक्बूजा कश्मीर क्यूं कहते है यार चले मक्बूजा अब यूएन के जो है ना वह उसके आप जलास उठाके देख लें के वहां पर दूसरे मुमालिक ने उनके सरबराहान ने कहा है कि इंडिया को नहीं करना चाहिए से नहीं कहा मुझे बताएं चाहिना का पिछले ये एक डेड़ माँ पहले का एक जो समिट हुई है उसमें चाहिना के जो आया वजीर उसने क्या कहा है कि कश्मीर के वाइशनी तो नहीं है चलें सौधी रिब्या कोन है हम से जाधा अच्छे मुसल्मान है आपको किस ने कहा दिया नहीं है यार यह तो कॉरी दुनिया को अच्छी तरीके से पता है हिंदुस्तान पाकिस्तान बंगलादेश के मुसल्मान कंविटेड मुसलिम हैं और सौधी रवालों को बोल रहे हैं कि पतानीं कौन से मुसल्मान है अब जहां से इसलाम बना चला वो तो असली इसलाम है जहां पर मक्का है मदीना है जहां से इसलाम पेदा हुआ जहां से इसलाम पेदा हुआ जहां से इसलाम फेला उन लोगों को यह कह रहे हैं कि वह पता नहीं कौन से मुसल्मान है और तो और इनके कि चाइना ने चाइना इंडिया के बॉंदर में कि इसले बोलिंगा तो पापा है चाइना यह मानाते हैं फुर्टी इंडिया को फाथनी मानते ने फौटींद एपकी इंडिपेंडेंट तो याज भी नहीं है इस नहीं है ऐसे बैठ रहते हैं इनका जजबा हमेशा उसकी तरह बढ़ता निचे रहता है जब जैसे आइमेफ देदेगा फिसाओदीर और बढ़ देगा मतलब जैसे मैंने हर कंट्री में सुनाः कोंई न बैस इस ब्सक्का इसे में बड़ी कंपनी का आके इंवस्ट्मेंट करना वो इसको पता है कि जलाशी कोई कॉट्रवर्शी किसी और आपता है कि फोगी अपनी पर उनको पता है कि यहां आएंगे कमाई धमाई हो ना हो तो तो पाकिस्तान मतलब इसका तो यह है पाकिस्तान को चाइना की चूंके बिना ना चाह भी नहीं कर सकता है और उसके खिलाब कुछ नहीं बोलते कभी भी है क्यों कात नहीं उनके खिलाब बताइएगा और मिलते आपसे एक और वीडियो के साथ बाबाई टेक क्या